हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आई होप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप जिस भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो आपकी तैयारी भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, हाई कोर्ट में वैकेंसी आई हुई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन कुछ खास नहीं है इसमें, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन और कैसे रहेगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस और कितना एज चाहिए और कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं इसको अप्लाई करने के लिए, सारा कुछ इस वीडियो में हम डिटेल्स में जानेंगे। तो इसकी लास्ट डेट और क्लोजिंग, क्लोजिंग डेट और ओपनिंग डेट हम देख लेते हैं। देखिएगा ओपनिंग डेट इसकी 14 मार्च सन 2021 तक रखी गई है, यानी कि 14 मार्च सन 2021 से आवेदन स्टार्ट हो गए हैं। 21 अप्रैल सन 2021 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। लास्ट डेट मैंने बता दिया 21 चार सन 2021 तक इसकी लास्ट डेट है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों मात्र एट्थ पास इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, वो सारा कुछ मैं बता दूंगा। देखिएगा ये जो पोस्ट हैं छः कैटेगरी वाइज इसको डिफाइन किया गया है। चौडवर, ऑफिस असिस्टेंट, कोक, वाटरमैन और रूम बॉय और वॉचमैन और बुक रोस्टेड और लाइब्रेरी अटेंडेंस की आपको पोस्ट देखने को मिलेंगी। तीन सौ सड़सठ समथिंग अप्रॉक्स पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। आप सैलरी का लेवल देख सकते हो, पे लेवल फर्स्ट है पंद्रह हज़ार सात सौ से लेकर पचास हज़ार तक, ठीक है। चलिए आइए आप एज कैटेगरी की बात करें दोस्तों, एज अगर आपकी 18 से 35 वर्ष की बीच में है तो आप अप्लाई कर सकते हो। किसी किसी पोस्ट में, यानी कि जो एस टी एस सी के कैंडिडेट हैं और अदर पोस्ट में 18 से 30 भी मांगी है, तो आप देख लीजिएगा अपनी एज अपने क्वालिफिकेशन के अनुसार। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, नोटिफिकेशन को मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराने वाला हूं, तो नोटिफिकेशन को आप अच्छे से एक बार रीड करिएगा फॉर्म भरने से पहले। आपको इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए 50 नंबर का एक टेस्ट देना पड़ेगा जिसमें क्वालिफाई करना पड़ेगा और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। देखिएगा इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन साफ लिखा हुआ है दोस्तों, एट्थ पास आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और आपके पास जो भी स्टूडेंट्स जनरल यूआर से हैं उनके लिए पचास रुपये और जो एस टी एस सी से हैं उनके लिए कोई भी फीस नहीं देनी पड़ेगी। आई होप सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। ऑनलाइन सिलेक्शन प्रोसेस होगा, एक आपका एग्ज़ाम होगा और उसका फाइनल थ्री स्टेट में देखिएगा ओरल टेस्ट भी होगा आपका फाइनल में, ठीक है। चलिए आई होप सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। ये देखिएगा जनरल आपका जो एग्ज़ाम में सिलेबस रहेगा 35 और 50 नंबर मार्क्स का होगा और यहाँ पर मिनिमम मार्क्स आपको इतने लाने ही हैं इसमें से, तो आसानी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर आप अप्लाई करते हो तो। चलिए आई होप सारी बातें समझ में आई होंगी। अगर कोई भी टॉपिक या कोई भी बात जो नोटिफिकेशन में है और आपको समझ में नहीं आ रही है तो कमेंट करके मुझसे आप पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों एक और बेहतरीन वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।